नमस्कार दोस्तों, मैं चिन्मय आ चुका हूँ एक नई ब्लॉग लेके। और आज की ब्लॉग में कुछ लोगों के नाम बताऊंगा जिन्होंने मुझे काफ़ी परेशान भी किया है। परेशान मतलब पैसों को लेके काम किया हूँ तो पैसे नहीं देते हैं, तो मैं किसी को छोड़ने वाला नहीं हूँ, सीधी बात है। सबका नाम बता दूंगा, सबका नाम और एड्रेस बताऊंगा, जिससे दोबारा कोई बंदा फंसे ना उनके चक्कर में। मीठी बोली बहुत देते हैं। तो आगे पहले मैं आज अभी गैस ख़त्म हो गया है मेरा, तो गैस भरवा के आता हूँ, उसके बाद आप लोगों को डिटेल्स बताऊँ जब कौन कौन है। काफ़ी सारे लोग हैं और उनका नाम बताऊंगा। और एड्रेस के बाद परेशान करके पैसे नहीं देते और झूठ बोलते रहते हैं। एक दो के नाम लेंगे इनका, उन्होंने मुझे परेशान किया, भगाया और फिर पैसे नहीं दिए नहीं। और किस तरह का भगाया, वो भगाना मतलब बुलाते हैं आ जाओ कल देंगे परसों देंगे, तो उससे मेरा टाइम भी वेस्ट और पैसे भी वेस्ट होते हैं। तो एक है जमरूदपुर में, उनका पूरा नाम मुझे पता नहीं है, मगर जमरूदपुर में जैसे रेड लाइट क्रॉस करते ही पहला गली है, उस गली से जाते ही लेफ्ट साइड में पहला घर है और उनका घर का आगे नाम लिखा हुआ है बोर्ड में, ज्ञानचंद। चलो भाई कोई दिक्कत नहीं है मुझे उनसे, बस इतना है झूठ बहुत बोलते हैं और मेरे काम में कोई शिकायत है तो पहले ही बोलना चाहिए भाई, जो तुम गलत काम कर रहे हो, तुमसे काम नहीं करवा रहा हूँ, जा सकते हो, कोई इशू नहीं है, हम चले भी जाएंगे। और काम करवाने के बाद जब एक महीना हो जाता है उसके बाद बोलते हैं जब प्रॉब्लम है तेरे काम में और पैसे भी देते नहीं है। तो ऐसे उनसे साढ़े छः हज़ार रुपये मिलते हैं। आप लोग बोलोगे जब मैं क्यों बोल रहा हूँ, ये बाद में बताऊंगा। और, और एक बंदा है जो काफ़ी नाम है इनका, काफ़ी लोग जानते हैं, संत नगर में है, विजय जतियान जी। इन्होंने भी मालवीय नगर में काम करवाया, पैसे दिए नहीं, सात सौ रुपये अभी भी रह गए हैं इनके पास। जो कि फ़ोन करता हूँ तो बोलते हैं बेटा बाहर हूँ, बेटा बहुत मीठी बोली देते हैं। ये दोनों ही मीठी बोली वाले लोग हैं। और जो, जो जमरूदपुर में काम किया हूँ उनका हॉस्टल है यार, हॉस्टल में ही काम किया था मैंने, कम से कम साठ बाथरूम था, साठ, साठ बाथरूम का इन्वेंट्री किया था मैंने, टोटल काम था उसमें।
और सारा काम का मुझे करीब साढ़े नौ दस हज़ार का बिल बना था, तो उन्होंने बस मुझे तीन हज़ार रुपये ही दिए, बाकी साढ़े छः हज़ार रुपये अभी भी बाकी है। और अभी मैं, मुझे उम्मीद नहीं है जो मिलेगा पैसा, तो मुझे कोई अफसोस नहीं है। मैं इतना है जो बस मुझे भगाया है इन्होंने बहुत। पहले ही बोल देते जो नहीं भाई तेरे का तेरे को पैसे दे नहीं पाऊँगा, बस मैं हट जाता। मगर इतना वो लोग बोल नहीं सकता क्योंकि मैं हल्ला कर लूँगा। वो लोग करते क्या है, लोगों को मिट्टी बोली देते रहते हैं और बस बाद में वो खुद ही भाग जाएगा जब दूंगा नहीं, ये सोच के वो लोग भगाते रहते हैं। और एक है विजय जतियान जी, जो काम कई बार दो तीन बार काम कर चुका हूँ उनके पास, और दो तीन बार में हर मतलब मिट्टी बोली, लास्ट बार तो इतना मिट्टी बोली टाइम वेस्ट कर देते हैं। तो इनसे भी लेना है सात सौ रुपये। तो आप बोलोगे जब मैं सात सौ रुपये के लिए क्यों विजय जतियान जी का नाम ले रहा हूँ? भाई सौ डेढ़ सौ रुपये के लिए तो मर्डर हो जाता है, मैं थोड़ी ना मर्डर करने जा रहा हूँ। मैं तो उनको नाम बता रहा हूँ जो परेशान ना करे सेकंड टाइम दूसरे लोगों को, दूसरा लोग इनके चक्कर में फंस ना जाए। भाई मैं भी परेशान होता हूँ कभी कभी, कई बार में तो मैं इतना परेशान रहता हूँ जो पैसे जेब में रहते नहीं है, कमरा किराया देना है, खाना है, और भी एक्स्ट्रा खर्चा होते हैं, ये कहाँ से होगा अगर हर बंदे ऐसे ही करते रहे। तो मेरा मकसद ये है बताना, जो भी लोग काम करने जाते हैं या बातचीत करते हैं ना, उसका रिकॉर्डिंग कर लो, सीधी बात है। और काम करते हुए भी रिकॉर्डिंग कर लो, हाँ हमने ये काम किया है, तो क्या होगा सेकंड टाइम अच्छा रहेगा जो हाँ तुमने सारा काम ओके किया है या नहीं। और इसलिए बता रहा हूँ, जो मजदूर मजदूर ही रह जाता है ज़िंदगी भर, मगर आगे नहीं बढ़ पाता है। मगर ये लोग को देखो कहाँ से कहाँ तक पहुँच जाते हैं लोगों के पैसे खा खा के। मैं तो सीधी बात बताता हूँ, मेरा पैसा खाओगे मैं सबको बताऊंगा। और भी दो चार नामे हैं बताऊंगा उनका भी, उनका फिर कभी बताऊंगा कि उनसे अभी बातचीत चल रहा है, पैसा दूंगा दूंगा यही कर रहा है, पैसा दिए नहीं अभी तक। उनका भी तो ज़्यादा अमाउंट है, किसी का चौदह हज़ार, किसी का सत्ताईस हज़ार, उनका भी नाम बताऊंगा। बस देने का इंतज़ार है। मैं नहीं चाहता हूँ जो किसी को इतना मतलब परेशान करूँ, और बताऊंगा सबका ही नाम, पैसा दे या ना दे। क्योंकि जो मेरा जो परेशान कर रहे हैं, मैं फ़ोन करता हूँ तो बोलते हैं कल परसों कल परसों कर रहे हैं, वो दे नहीं रहा है, तो इनको मैं थोड़ी ना छोड़ना है, ऐसे नहीं छोड़ना है इनको।
इनको थोड़ा सा अकल आए, जो भाई अगला बंदा भी परेशान रहता है पैसे के लिए, काम करके पैसे दे दिया करो, नहीं तो उनका भी माँ बाप है, फैमिली होते हैं, तो काफ़ी परेशान होते हैं लोग भी। तो आज की वीडियो यहाँ पे ही मैं एंड करता हूँ, क्यों बरसात हो रहा है, काम होगा नहीं बाहर और बाहर जाना ही नहीं है, और रूम पे ही रहूँगा आज भी। और विजय जतियान जी और वर्मा जी को बोलना चाहूँगा, देखिए आप लोग से मुझे कोई जाति दुश्मनी नहीं है, ना ही कुछ है, बस इसलिए है जो आगे मेरे काम के लिए मुझे अब बुलाते हो तो भी मैं वीडियो बनाऊँगा, आपका रिकॉर्डिंग कर लूँगा, तभी काम करूँगा। बिना रिकॉर्डिंग किए हुए हम लोग काम नहीं करेंगे, ये मेरा रूल हो चुका है अब से। कई लोग हैं जो बोलते हैं काम तभी दूंगा जब तुम मुझे पैसे दोगे। भाई हम पैसे दे नहीं सकते, काम करवाना है तो करवाओ, नहीं तो मत करवाओ। और ये वीडियो मैं उन दोनों को भी भेजूंगा, क्योंकि मैं चाहता हूँ वो ये वीडियो देखे और दोबारा किसी गरीब लोगों को परेशान ना करे, क्योंकि मेरे पीछे कोई नहीं है, मगर बाकियों के पीछे उनके बीवी बच्चे रहते हैं और वो गलत काम कर लेते हैं मजबूरी में आके। तो मैं नहीं चाहता हूँ जो बाकी जो लोग हैं वो लोग मजदूर लोग जो परेशान रहे किसी के चक्कर में। आपका 500 रुपये कोई आप आपके लिए बड़ी बात नहीं है, मगर हमारे लिए 500 रुपये भी बहुत बड़ी बात होती है, क्योंकि 500 रुपये हमने हमें कमाने के लिए सुबह से शाम तक हो जाता है, तब जाके हम लोग 500 रुपये कमाते हैं। एक किसी को बोल भी दोगे जो तेरा काम करवा दूंगा, तो भी आपको वो अगला वाला बंदा 1000 रुपये पकड़वा के चला जाएगा, क्योंकि मैंने देखा है अपने आंखों से delhi के अंदर।